तो आज हम आर एन स्पेस के दो सबसेट लेंगे, डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू, और इसमें हम देखेंगे कि कौन सा जो है SubSpace होगा इसका और कौन सा Subspace नहीं होगा। यहाँ पे ये दो कंडीशन दे रखी है Subspace होने के लिए। अब यहाँ पे देखिए ये कंडीशन, ये कंडीशन दोनों ऐसे देखने में तो लग रहा है कि एक जैसी कंडीशन है। यहाँ पे इसको इधर अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये ऐसा हो जाएगा, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे हम देखेंगे कि ये दोनों चीज़ें जो हैं वो अलग हैं, और किस तरह से अलग हैं। सबसे पहले सातवां example देख लेते हैं। इसमें देखिए ज़ीरो वेक्टर है, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो रखेंगे ए वन और ए टू ज़ीरो रखेंगे तो ये zero is equals to two times zero, और तो सारे एलिमेंट्स भी ज़ीरो हो सकते हैं, तो इसमें ज़ीरो वेक्टर तो होगा डब्लू वन में। जब भी हम Subspace देखते हैं सबसे पहले ज़ीरो वेक्टर चेक करते हैं। उसके अलावा दो वेक्टर लेंगे डब्लू वन में, एक्स और वाई किस तरह से होंगे। एक्स इज इक्वल्स टू हमने इस तरह से ले लिया एन टपल, और वाई जो है वो इस तरह से एन टपल ले लिया। अब ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई करेगा क्योंकि एक्स और वाई कहाँ है डब्लू वन में, तो ये ए वन क्या होगा टू ए टू के इक्वल, बी वन क्या होगा टू बी टू के इक्वल होगा। अब यहाँ पे alpha x plus beta y हमें क्या शो करना है कि ये डब्लू वन में है। अगर डब्लू वन में होगा तो हम कह देंगे कि डब्लू वन जो है वो Subspace होगा वी का। तो यहाँ पे अल्फ़ा को हम ऐसे लिख लेंगे, एक्स की वैल्यू जो हमने यहाँ पे एन टपल जिस तरह से ले रखा है उसको लिखेंगे, और सिमिलरली यहाँ पे वाई के एन टपल से लिख लेंगे। अब यहाँ पे ये एक्सटर्नल कंपोजिशन है, और vector space में जिस तरह से हमने एक्सटर्नल कंपोजिशन डिफाइन किया था उसी तरह से लिखेंगे। तो ये हो जाएगा alpha A one, alpha A two, alpha A N, इस तरह से सिमिलरली यहाँ पे beta B one, beta B two, beta B N, और फिर क्या करेंगे दोनों को ऐड कर देंगे। तो जिस तरह से हमने यहाँ पर वेक्टर्स में ऐड किया था उसी तरह से हम यहाँ ऐड करेंगे। तो ये हो जाएगा alpha A one plus beta B one, alpha A two plus beta B two, alpha A N plus beta B N. अब ये हमें क्या मिल गया, alpha x plus beta y. अब इसको डब्लू वन में जाना है, तो डब्लू में वन में जाने के लिए क्या कंडीशन सेटिस्फाई करनी चाहिए कि ए वन जो है वो टू ए टू के इक्वल होना चाहिए। और यहाँ पे ए वन क्या होगा, alpha A one plus beta B one, और ए टू क्या होगा, alpha A two plus beta B two. तो ये जो है इसके टू टाइम्स होना चाहिए। तो ये जो है हमने लिख लिया alpha A one plus beta B one, और यहाँ पे चूँकि एक्स और वाई डब्लू वन के एलिमेंट हैं और हमें कंडीशन दे रखी है A one is equal to two A two, तो ए की ए वन की जगह पर हम क्या पुट कर देंगे टू ए टू, और बी वन की जगह पर हम पुट कर देंगे टू बी टू, और ये हमारा किस तरह से हो जाएगा two alpha A two plus two beta B two. यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा two times alpha A two plus beta B two. तो ये क्या इंप्लाई करेगा, ये इंप्लाई करेगा कि alpha x plus beta y जो है वो डब्लू वन में होगा, और अगर डब्लू वन में बिलोंग कर गया तो ये W one is a subspace of R N. अब अगर हम यहाँ पे दूसरी कंडीशन की बात करें, यानी आठवां जो सेट दे रखा है डब्लू टू, A one upon A two. अब अगर यहाँ पे हम directly alpha x plus beta y लेकर चलें तो हमें जो है इसी तरह से हम लिखेंगे सारी चीज़ें और फिर हमारा ये चीज़ प्रूफ हो जाएगी कि A one upon A two is equals to two, ठीक है। अगर हम डायरेक्टली इसको लेके चलेंगे तो अगर हम डायरेक्टली इसको लेके चलेंगे तो हम इसको कह देंगे कि ये Subspace है। मगर जब हम शुरुआत में हम कहते हैं कि जीरो वेक्टर चेक करना ज़रूरी है, अगर ज़ीरो वेक्टर चेक कर लेते हैं तो फिर जो है श्योरिटी हो जाती है। तो ज़ीरो वेक्टर जो है बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे डब्लू टू में ये वाली कंडीशन दे रखी है। अब अगर इसमें हम कोई भी वेक्टर ले रहे हैं एक्स डब्लू टू में अगर हम कोई भी वेक्टर ले रहे हैं तो वो हमारा किस तरह का होगा, एक्स जो है वो हमारा होगा ए वन ए टू इस तरह से ए एन, ठीक है। और कंडीशन क्या है, A one upon A two is equals to two. तो अब यहाँ पे देखो जीरो, अगर ए, हम ज़ीरो वेक्टर की बात करें तो यहाँ पे अगर ज़ीरो वेक्टर जो होगा वो क्या होगा, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो इस तरह से, और जो ज़ीरो वेक्टर होगा तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो ये टू के इक्वल नहीं होता है क्योंकि ज़ीरो अपॉन ज़ीरो डिफाइन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर A one upon A two is equal to two ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है तो ए टू को क्या होना पड़ेगा, नॉन ज़ीरो होना पड़ेगा। और ए टू जब नॉन ज़ीरो होगा तो यहाँ पे zero A two, A two ये हमारा क्या है, नॉन ज़ीरो है, ये कभी ज़ीरो नहीं होगा तो ये ज़ीरो वेक्टर के इक्वल नहीं आएगा। तो जब ज़ीरो वेक्टर इसमें नहीं होगा तो zero vector does not belongs to W two, तो यहाँ से हम डायरेक्टली कह पाएंगे कि डब्लू टू जो है वो Subspace नहीं होगा। इसके अलावा अगर हम directly alpha x plus beta y लेकर चलते तो यहाँ पे ये जो आता है ना alpha A one plus beta B one alpha A two plus beta B two, ये जो है कंडीशन सेटिस्फाई कर लेता alpha A one plus beta A B one upon alpha A two plus beta B two is equals to two. अगर हम डायरेक्टली ये लिख के लेके चलते तो हमें ये कंडीशन मिल जाती है, और हम अगर ऐसे ही डायरेक्ट लेकर चलते तो हम कह देते कि alpha x plus beta y W two में होगा। तो जब भी डब्लू टू को कोई भी जो है सबसेट को अगर हमें Subspace प्रूफ करना होता है तो उसमें हम सबसे पहले चेक करेंगे कि इसमें ज़ीरो वेक्टर है या नहीं है, उसके बाद जो है आगे प्रोसीड करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।